नमस्कार, स्वागत है आपका रॉयल बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ बबली। चलिए बताते हैं आपको देश और दुनिया की बड़ी खबरें। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने दिल्ली आबकारी घोटाला मामले के सीबीआई से जुड़े मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की न्यायिक हिरासत 27 अगस्त तक बढ़ा दी है। आज केजरीवाल की न्यायिक हिरासत खत्म हो रही थी, जिसके बाद केजरीवाल को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने 8 अगस्त को केजरीवाल की न्यायिक हिरासत 20 तारीख तक बढ़ाई थी, यानी कि आज तक। इससे पहले 10 जुलाई को कोर्ट ने ईडी की चार्जशीट पर संज्ञान लेते हुए केजरीवाल को पेश होने का आदेश दिया था। 17 मई को ईडी ने सातवीं पूरक चार्जशीट दाखिल की थी, जिसमें आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल को आरोपित पाया गया था। कोलकाता रेप कांड की घटना पर देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहा है। इस घटना को लेकर भारतीय जनता पार्टी सीएम ममता बनर्जी और राज्य की पुलिस पर हमलावर है। इस बीच असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा की प्रतिक्रिया सामने आई है। दरअसल इन्होंने कहा है कि आप मेरा तीन वर्ष का रिकॉर्ड देख लीजिए। कोलकाता में जो अपराध हुआ है, अगर ऐसा असम में होता तो हमारी सरकार तुरंत न्याय कर देती है। राज्य का विपक्ष मेरी इस नीति की आलोचना करता है, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बेटियों की रक्षा में कोई समझौता नहीं होगा। कोलकाता रेप मर्डर केस की ऑटोप्सी रिपोर्ट में कई खुलासे हुए हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यौन हिंसा जैसे कई सबूत मिले हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीड़िता के सिर, चेहरे, गर्दन और गुप्तांगों पर 14 से ज्यादा चोटों के निशान मिले हैं। साथ ही मौत की वजह हाथ से गला घोटना माना गया है। मृत्यु के तरीके को हत्या माना गया है। साथ ही रिपोर्ट में सेक्सुअल असोल्ट की आशंका भी जताई गई है। रिपोर्ट्स के अनुसार पीड़िता के गुप्तांग में सफेद गाढ़ा चिपचिपा तरल पदार्थ पाया है और फेफड़ों में खून के थक्के जमने की बात कही गई है। हालांकि फ्रैक्चर के कोई संकेत नहीं मिले हैं। जांच के दौरान मिले खून और अन्य तरल के नमूनों को आगे की जांच के लिए भेज दिया गया है। ऑटोप्सी रिपोर्ट में यह आशंका जताई गई है कि आधी नींद में अचानक हमले के बाद ट्रेनी डॉक्टर ने बचाव के लिए चीखने की कोशिश की, मगर आरोपी ने उसका मुंह दबा दिया, फिर उसने गला भी घोटा। इस कारण ट्रेनी डॉक्टर की थायराइड कार्टिलेज भी टूट गया। कोलकाता में महिला डॉक्टर के साथ हुए रेप और मर्डर पर आज सुप्रीम कोर्ट ने ममता सरकार को खूब सुनाया। सीजेआई की अगुवाई वाली तीन सदस्यीय बेंच ने राज्य सरकार का पक्ष रख रहे कपिल सिब्बल के सामने सवालों की बौछार कर दी। कोर्ट ने कड़े शब्दों में पूछा कि बॉडी 8 बजे रात को पेरेंट्स को दी गई और उसके बाद ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर केस दर्ज क्यों हुआ। कोर्ट ने आगे पूछा कि क्या शुरुआत में मर्डर केस दर्ज नहीं किया गया? कॉलेज के प्रिंसिपल उस समय क्या कर रहे थे? उन्होंने एक्शन क्यों नहीं लिया? हैरानी की बात तो ये है कि ज्यादातर सवालों को लेकर कपिल सिब्बल के पास जवाब ही नहीं थे। कोर्ट ने इसके साथ एक नेशनल टास्क फोर्स का गठन किया है, जिसकी अंतरिम रिपोर्ट तीन हफ्ते में देनी होगी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई से 22 अगस्त को स्टेटस रिपोर्ट सौंपने को कहा है।
कोलकाता रेप कांड को लेकर पूरे देश में आक्रोश जारी है। सड़कों पर विरोध प्रदर्शन हो रहा है। हॉस्पिटलों में ओपीडी सेवाएं सस्पेंड चल रही है और राजनीति भी चरम सीमा पर पहुंच चुकी है। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट मामले की सुनवाई शुरू कर चुका है। आज ही फैसला हो सकता है कि इस केस में न्यायिक जांच की जरूरत है या फिर नहीं। दूसरी तरफ सीबीआई की जांच भी स्पीड पकड़ चुकी है। आरजीकर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल से लगातार पूछताछ हो रही है। कई घंटों के सवाल जवाब हो चुके हैं, कई लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है। इस बीच पीड़िता के माता-पिता अभी भी जांच से संतुष्ट नहीं हैं। उनकी नजरों में निष्पक्ष जांच नहीं हो पा रही है। सबूतों के साथ भी छेड़छाड़ हो रही है। ममता सरकार से भी पीड़िता के माता-पिता अभी खुश नहीं है। उन्हें सिर्फ सीबीआई से न्याय की उम्मीद है। असल में सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले का स्वतः संज्ञान लिया है। Chief justice D Y Chandrachud की बेंच मामले की सुनवाई करने वाली है। अब इस बीच सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या पीड़िता को न्याय मिल पाता है, इस पर सभी की नजरें टिकी हुई है। करीब दो महीने पहले किरण चौधरी कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई थी और आज किरण चौधरी ने अपने विधायक पद से इस्तीफा दे दिया है। विधानसभा स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता ने किरण चौधरी का इस्तीफा स्वीकार भी कर लिया है। इसके साथ ही भाजपा ने आज शाम विधायक दल की बैठक बुलाई है। बैठक में किरण चौधरी को राज्यसभा चुनाव में उम्मीदवार बनाए जाने पर फैसला किया जाएगा। इसके साथ ही नब्बे सदस्यों वाली हरियाणा विधानसभा में विधायकों की संख्या अब छियासी रह गई है। किरण चौधरी और उनकी बेटी श्रुति चौधरी 18 जून को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई थी। किरण तोशाम हलके से विधायक थी। अगर भाजपा उन्हें राज्यसभा भेजती है तो उनका कार्यकाल करीब 19 महीने होगा। राष्ट्रीय जनता दल के नेता और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने लेटरल एंट्री के जरिए केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। दरअसल इन्होंने मंगलवार को आरोप लगाया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संविधान और आरक्षण को खत्म कर असंवैधानिक तरीके से लेटरल एंट्री के जरिए उच्च सेवाओं में आईएएस, आईपीएस की जगह बिना परीक्षा दिए आरएसएस के लोगों को भर रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने कहा कि संविधान समस्त उच्च सेवाओं में भर्ती यूपीएससी द्वारा सिविल सर्विस एग्जाम के माध्यम से होती है, जिसमें प्रारंभिक मुख्य परीक्षा एवं साक्षात्कार होता है। इसमें एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए रिजर्वेशन लागू होता है, लेकिन लेटरल एंट्री में भर्ती सिर्फ साक्षात्कार के माध्यम से हो रही है और बिना परीक्षा के इसमें सभी लोग भाग नहीं ले सकते। आरक्षण के मुद्दे पर राज्य के घटक दल आपस में टकराते हुए नजर आ रहे हैं। उपवर्गीकरण में जीतन राम मांझी चिराग पासवान की राय से सहमत नहीं है। चिराग को सर्वोच्च न्यायालय की तरफ से राज्यों को दिए गए अनुसूचित जातियों पर उपवर्गीकरण के अधिकार पर आपत्ति है, तो वहीं जीतन राम मांझी ने क्रीमी लेयर को लागू न करने के फैसले का खुलकर विरोध किया है।
21 अगस्त 2024 को पूरा भारत बंद रहेगा। एस सी रिजर्वेशन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जवाब देते हुए आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति ने कल भारत बंद का ऐलान किया है। किसी भी तरह के तनाव से बचने के लिए राज्यों के हर जिले में पुलिस तैनात कर दी गई है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों को एस सी ग्रुप के अंदर सब कैटेगरी बनाने के लिए कहा है। कोर्ट के अनुसार जिन लोगों को वास्तव में इसकी जरूरत है, उन्हें रिजर्वेशन में प्राथमिकता मिलनी चाहिए। कोर्ट के इस फैसले पर बहस छिड़ गई है। कई सामाजिक और राजनीतिक संगठनों ने इसका विरोध किया है। ठाणे के बदलापुर स्थित एक स्कूल के बाथरूम में बच्चियों के साथ यौन उत्पीड़न किए जाने का खुलासा हुआ है। इस घटना के विरोध में स्थानीय लोगों ने रेलवे ट्रैक को जाम कर दिया है। लोग रेल रोको आंदोलन करके स्कूल प्रशासन के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। इसके बाद बदलापुर रेलवे स्टेशन पर कई लोकल ट्रेन रोक दी गई है। इसकी जानकारी सीपीआरओ सेंट्रल रेलवे ने दी है। स्कूल के सफाई कर्मी पर बाथरूम में दो बच्चियों का यौन उत्पीड़न करने का आरोप लगा है। पुलिस ने सफाई कर्मी को अरेस्ट कर लिया है। इस घटना के चार दिन के बाद स्कूल प्रशासन की चुप्पी के खिलाफ पेरेंट्स का गुस्सा फूट चुका है। प्रदर्शनकारियों ने मुंबई जाने वाली ट्रेनों का ट्रैक ब्लॉक किया है। मध्य प्रदेश के छतरपुर में आज सुबह सुबह एक दर्दनाक सड़क हादसा हो गया। हादसे में पांच लोगों की जान चली गई और छह से ज्यादा लोग घायल हो गए। मरने वालों में बच्चे और बुजुर्ग दोनों शामिल हैं। दरअसल सभी लोग छतरपुर रेलवे स्टेशन से बागेश्वर धाम दर्शन के लिए ऑटो में बैठकर जा रहे थे और तभी तेज रफ्तार ऑटो हाईवे पर ट्रक से भिड़ गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऑटो ड्राइवर ने ओवरलोड सवारी बिठा ली थी। हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और घायलों को तुरंत जिला हॉस्पिटल ले जाया गया। घायलों में कुछ लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। मुजफ्फरनगर में सर्विलांस सेल ने 214 खोए हुए स्मार्ट मोबाइल फोन बरामद किए हैं, जिनकी कीमत लगभग 41 लाख रुपए है। ये अभियान वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अभिषेक सिंह के निर्देशन में और पुलिस अधीक्षक नगर सत्यनारायण प्रजापत के निकट पर्यवेक्षण में चलाया गया। विभिन्न नागरिकों द्वारा अपने खोए हुए मोबाइल फोन को वापस पाने के लिए प्रार्थना पत्र दिए गए थे, जिनके आधार पर सर्विलांस टीम ने कड़ी मेहनत और परिश्रम के बाद इन मोबाइल फोन को राज्य के विभिन्न स्थानों से बरामद किया। आज पुलिस अधीक्षक नगर सत्यनारायण प्रजापत ने इन मोबाइल फोन को उनके वास्तविक स्वामियों को सौंपा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मोबाइल स्वामियों ने सर्विलांस टीम का आभार व्यक्त किया और इस सराहनीय कार्य के लिए मुजफ्फरनगर पुलिस की जमकर प्रशंसा की। इसी तरह हर एक खबर से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Royal Bulletin.